हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकुर बवेले आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains Hindi पर। Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कक्षा छठवीं से लेकर कक्षा बारहवीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। आपको यहां पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना पड़ता है, ना ही कोई सब्सक्रिप्शन परचेज करना पड़ता है। आपको सभी वीडियोस मिलते हैं बिल्कुल निःशुल्क, वो भी क्वालिटी कंटेंट और क्वालिटी टीचर्स के साथ। तो चलिए बात करते हैं, देखते हैं कि हम इस वीडियो में क्या पढ़ेंगे। तो हमारा जो वीडियो होगा उसमें हम देखेंगे बस्तर के लोगों के बारे में। तो हम पहले बस्तर को जानेंगे कहां है, फिर वहां के लोगों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। ये जो टॉपिक है ये आपको कक्षा नौवीं के इतिहास का जो चैप्टर नंबर फोर है, वन्य समाज और उपनिवेशवाद, इसका एक टॉपिक होने वाला है जिसमें हम बस्तर के लोग देखेंगे। ये बस्तर के लोग कैसे आएंगे, जैसे आपने अभी पिछले वीडियो में हमने क्या कवर किया था, हमने वन विद्रोह कवर किया हुआ था। तो उस वन विद्रोह के बाद ही आपको उस वन विद्रोह पढ़ेंगे तो फिर विद्रोह कहां हो रहा है, वनों में हो रहा है। तो वनों के अंदर गए और वहां पर हमने एक इलाका देखा कि बस्तर भी एक घना जंगल वाला इलाका है, तो हम इस जंगल के इलाके के लोगों के बारे में बात करेंगे। इसलिए ये टॉपिक हम क्या पढ़ने वाले हैं, बस्तर के लोगों के बारे में पढ़ने वाले हैं। बस्तर जो है वो कहां होगा, तो अभी बस्तर को आप मानेंगे कहां पर है या आप जानेंगे कहां पर है, छत्तीसगढ़ में है। कहां पर है, छत्तीसगढ़ में। बस्तर की अगर सीमा की बात करें, छत्तीसगढ़ में कहां पर है, यहां पर यह बस्तर आपको देखने को मिलेगा। इसकी सीमा की बात करें तो आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, महाराष्ट्र से लगा हुआ है, ये तीन राज्य हैं। तो ये यहां पर हो गया, तो यहां पर देखेंगे कि ये पहले तेलंगाना नहीं था, चूंकि आपकी किताब में पुराना लिखा हुआ है, ये बट गया था, तो ये आप ये मानेंगे क्या है, आंध्र प्रदेश है। तेलंगाना बट गया तो अब तेलंगाना से हो गया, तो ये आंध्र प्रदेश वाला इलाका, ये महाराष्ट्र वाला इलाका और ये उड़ीसा वाला इलाका, इन दोनों इलाकों से ये आपके बस्तर वाला इलाका क्या होता है, टच होता है, सीमाएं बनाता है। यहां पर सीमा बना रहा है, यहां पर सीमा बना रहा है, यहां पर सीमा बना रहा है, है ना। तो ये तीनों जगह से सीमा बनाता है, ये बस्तर का इलाका कहलाता है। बस्तर के इलाके को जैसे ही आप देखते हैं ना, ये बस्तर है, ये बस्तर के इलाके को जैसे ही आप देखते हैं, देखते हैं कि इसके उत्तर में है ना, आप देखेंगे कि बस्तर का जो बीच का भाग है वो क्या है, केंद्रीय भाग कैसा है, मतलब इसके बिल्कुल बीच का जो भाग कैसा है, पठारी। अब पठारी क्या कहलाता है, तो पठार और पहाड़ को समझ लीजिए तो आपको पठार और पहाड़, हालांकि आपने भूगोल के अंदर ये सब पढ़े होंगे, यहां पर आप एक नजर आप देख लीजिए, पहाड़ और पठार क्या कहलाएगा। पहाड़ होता है ऐसी कोई ऊंची चीज जिसका सिरा क्या होता है, नुकीला, मतलब ऐसा कोने तरफ जाता है, ऐसा जुड़ जाता है, पैना होता है, वो पहाड़ या पहाड़ी कहलाता है, हिल कहलाता है। लेकिन जब अगर कोई ऊंची चीज होती है लेकिन उसका सिरा ऐसा फ्लैट होता है तो इस जगह को क्या कहते हैं, जब समतल होता है ऊंचाई पर तो क्या कहलाता है, पठार कहलाता है। तो ऐसा ही यहां कहा गया है कि बस्तर के जिले में आपको या बस्तर के इलाके में आपको क्या मिलेगा कि इसका बीच का भाग पठारी होगा, मतलब कि कुछ ऊंचा होगा लेकिन कैसा होगा, फ्लैट होगा, एकदम समतल होगा, तो पठारी भाग होगा। तो हमने ये जान लिया।
अब इस बस्तर के इलाके या बस्तर क्षेत्र के उत्तर में आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ का मैदान है। तो किसी भी जगह का उत्तर कैसे निकालना है, कोई भी जगह बनी है तो इसका उत्तर हमेशा ऊपर होता है कहीं भी, और इसका दक्षिण हमेशा कहां होता है, नीचे, और इसका पूर्व हमेशा कहां होता है, हमारे राइट हैंड साइड की तरफ, ये पूर्व है, और पश्चिम कहां होता है, हमारे left hand left hand side की तरफ पश्चिम होता है। तो अब इनने क्या कहा कि उत्तर में छत्तीसगढ़ का मैदान है, मतलब बस्तर के उत्तर में, मतलब बस्तर ये आ गया तो छत्तीसगढ़ का मैदान कहां आ गया, ये छत्तीसगढ़ का मैदान यहां पर आ जाएगा, ये वाला इलाका छत्तीसगढ़ का मैदान हो जाएगा। दक्षिण में क्या है, क्या कह रहे हैं कि दक्षिण में गोदावरी का मैदान है, मतलब कि इसके नीचे, मतलब कि कहां, यहां पर की बात की जा रही है कि यहां पर क्या है आपका गोदावरी का मैदान, और यहां पर क्या हो गया आपका छत्तीसगढ़ का मैदान। तो अब इसके नीचे क्या हो जाएगा, यहां पर जो इलाका आएगा ये क्या है, गोदावरी का मैदान कहलाएगा। ऊपर हमने देख लिया कि क्या मिल गया हमें, छत्तीसगढ़ का मैदान, नीचे क्या मिल गया हमें, गोदावरी का मैदान, नीचे मिल गया हमें गोदावरी का मैदान, और ये बीच में स्थिति क्या हो गई, ये हमारी बस्तर की हो गई। क्या हो गई, बस्तर यहां पर है। बस्तर के उत्तर में छत्तीसगढ़, दक्षिण में गोदावरी, ये वाली बातें हमें यहां पर प्राप्त हो जाती हैं। इंद्रावती जो नदी है वो बस्तर को क्या होती है, बिल्कुल बीच से काटती है। कैसे, ये बोल रहे हैं कि कैसे काटती है, आर पार पूरब से पश्चिम की तरफ। पूरब कहां है, हमने देखा ये वाला इलाका पूरब है और ये वाला इलाका क्या है, पश्चिम है। तो पूरब से पश्चिम की तरफ काटेगी। मान लीजिए कि मैंने ये बना दी नदी, और ये क्या हो गई, इस नदी का नाम क्या हो गया, इस नदी का नाम हो गया इंद्रावती। इंद्रावती नदी क्या हो गई, ये क्या कर रही बस्तर के पठार को, ये पूरब से पश्चिम की तरफ बिल्कुल बीच से आर पार करती है। तो समझ में आ गई बात। आपसे पूछ सकते हैं कि बस्तर के मैदान की स्थिति बताइए, या जो हमने यहां पर पढ़ा है ये बताने को आपको मिल सकता है। तो आप क्या लिखेंगे यहां पर भैया, हम बता देंगे तुरंत कि हमने क्या देखा। यहां पर हम देखेंगे बस्तर का मैदान, ये बस्तर का मैदान यहां पर है, और इस बस्तर के मैदान के उत्तर में यहां पर छत्तीसगढ़ का मैदान है। यहां पर कौन सा मैदान है, यहां पर गोदावरी का मैदान है। एक नदी है जिसको आप इंद्रावती के नाम से जानते हैं, ये पूरब से पश्चिम की तरफ, पूरब से पश्चिम की तरफ किसको काटती है, बस्तर के मैदान को बिल्कुल बीच से काटती है। कैसी, पूरब से पश्चिम की तरफ। क्लियर ये बात यहां तक की। तो ये क्या हो गई, पूरब से पश्चिम की तरफ इसको काटते हुए आगे बढ़ गई। अब देखते हैं कि जो बस्तर है वो कैसा इलाका है। तो बस्तर में आपको जो लोग मिले आदिवासी समुदाय, मतलब कि हमें समझ में आया कि बस्तर कैसा है, जंगल वाला इलाका होने वाला है। कैसा है, जंगल है यहां पर या वन है। इसी जंगल और वन में आपको क्या मिलेंगे, आदिवासी लोग मिलेंगे, आदिवासी समुदाय मिलेंगे, या इनको हम क्या कहते हैं, वन समुदाय कहते हैं। क्या कहते हैं, वन समुदाय के लोग कहलाते हैं। क्लियर। तो अब ये आदिवासी और जो वन समुदाय के लोग हैं वो बस्तर में रह रहे हैं, जंगलों में ही रहते हैं। तो अब इनके बारे में अगर हम देखें तो यहां पर आपको कौन कौन से आदिवासी समुदाय मिलेंगे, मारिया और मुरिया, गोंड, धुरवा, भतरा, हलबा, इस प्रकार की जनजातियां या इस प्रकार के आदिवासी समूह या वन समुदाय के समूह आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। ये सभी समूहों में अगर हम बात करें तो सभी की जो बोली जाने वाली भाषा, जवानों का मतलब क्या हो गया, बोली जाने वाली भाषा कैसी है, भाषा अलग है, सबकी भाषा अलग है एक दूसरे से। ये एक दूसरे की कॉमन भाषा नहीं है कि भाई जैसे हम बात कर रहे हैं आप समझ रहे हैं, ऐसा नहीं है, सबकी अपनी भाषा अलग है। लेकिन भाषा अलग होने के बावजूद रीति रिवाज और विश्वास कैसे हैं, एक से हैं। रीति रिवाज मतलब जो इनकी परंपराएं धार्मिक चली आ रही हैं इनके यहाँ पर, कि प्रकृति की पूजा करना है ना, या जो उनके विश्वास है कि जिस पे वो लोग विश्वास करते हैं, विश्वास का मतलब देवता, जिन जो भगवान है उनके जिनमें उनको विश्वास है, वो क्या है, लगभग मिलते जुलते हैं या एक से ही यहां पर आते हैं। तो रीति रिवाज समझ में आई ना, जैसे हमारा रीति रिवाज है कि हम कैसे रहते हैं, कौन से त्योहार मनाते हैं, किसकी पूजा करते हैं, फिर हमारा विश्वास किन किन भगवानों में है, वैसे ही उनके रीति रिवाज और विश्वास सब एक ही है, जबकि वो लोग क्या है, भाषाएं अलग अलग बोलते हैं उसके बाद भी। क्लियर है बात कि भाषा अलग अलग बोलने के बाद भी उनके क्या है, रीति रिवाज और जो विश्वास है वो एक ही है। आदिवासी समुदाय के लोग मानते हैं कि उनको जो जमीन मिली है जिस पर वो खेती करते हैं वो किसकी देन है, धरती मां की देन है। मतलब धरती मां कौन, जमीन है ना। तो हमारी ये मां हो गई, बोले इनकी ही देन है कि हमको जमीन मिली है। इसीलिए प्रत्येक खेती हर त्योहार पर, खेती हर त्योहार का मतलब क्या होगा, खेती के हिसाब से होने वाले जो त्योहार हैं, तो प्रत्येक खेती हर त्योहार पर धरती को चढ़ावा चढ़ाया जाता है, है ना। जैसे नवरात्रि आते हैं चैत्र के, ऐसी जो चलती ना चीजें, जो खेती हर त्योहार होते, खेती के हिसाब से त्योहार होते हैं, तो प्रत्येक खेती हर त्योहार पर धरती को चढ़ावा, मतलब धरती को कुछ चढ़ाते हैं, उसकी पूजा अर्चना करते हैं। इसके अलावा ये लोग नदी, जंगल, पहाड़ों की आत्मा को भी उतना ही मानते हैं। मतलब कि ये किस प्रकार की पूजा हो गई, इसको क्या कह देंगे, ये प्रकृति पूजा हो गई। प्रकृति के हर रूप का ये पूजन करते हैं। हमने देखा धरती की पूजा करते हैं, नदी की पूजा करते हैं, तालाब की पूजा करते हैं, पेड़ की पूजा करते हैं, पशु पक्षियों की पूजा करते हैं, सबकी पूजा करते हैं। यहाँ पर हमारे यहाँ पर भी आप देखेंगे हिंदुस्तान में प्रकृति पूजा का चलन है। आप पेड़ की पूजा करते हैं, आप पशु पक्षियों की पूजा करते हैं, जैसे आप सांप से, लेकिन सांप से आप साल भर डरते हैं, लेकिन नाग पंचमी के दिन कटोरी में दूध लेकर पहुंच जाते हैं कि इसको पिलाना है, आज त्योहार है। तो क्या है, ये प्रकृति पूजा है। आप वैसे पेड़ की इज्जत करें ना करें, लेकिन जब वट सावित्री का वट सावित्री का व्रत होता है उस दिन आप वट वृक्ष की पूजा करते हैं। आंवले के पेड़ के नीचे किसी दिन पूजा की जाती है, तो हमारे यहाँ प्रकृति नदी की पूजा करते हैं, तालाब की पूजा करते हैं, धरती माता की तो पूजा होती ही होती है। कोई भी धार्मिक अनुष्ठान होता है तो धरती पूजन तो करना ही पड़ता है। तो क्या हो गई, ये क्या कहला गई आपकी प्रकृति पूजा कहला जाती है। तो आदिवासी लोग क्या कर रहे थे, ये प्रकृति पूजा भी करते थे, है ना। ये उनकी उतनी आत्माएं जो थी, मतलब जो हमारा विश्वास था उतना ही था जितना हम धरती माता की पूजा कर रहे थे।
हर गांव को अपनी चौहद्दी, चौहद्दी का मतलब होता है सीमा, मतलब कोई गांव है, कोई गांव ये हो गया तो इसकी चौहद्दी क्या हो गई, ये जो लाल लाल लाइन बनी हुई है ये इसकी चौहद्दी है, मतलब इसकी बाउंड्री है। चौहद्दी क्या कहेंगे, बाउंड्री। तो हर गांव को अपनी चौहद्दी पता होती थी, इसलिए ये लोग इन सीमाओं के भीतर, इन सीमाओं के भीतर समस्त प्राकृतिक संपदाओं की देखभाल करते थे। मतलब पेड़ पौधे, जंगल, जो पशु पक्षी, सबकी देखभाल ये लोग किया करते थे। हालांकि शिकार भी करते थे, वो एक अलग चीज है, लेकिन ऐसा अनैतिक काम जैसा अंग्रेजों ने किया, हमने देखा था कि गए और बीस बीस मार दिए, ऐसा काम इनके यहाँ नहीं होता था। अपने गांव की सीमा के भीतर ये समस्त प्रकार की प्राकृतिक संपदाओं की देखभाल करते थे, उनको ध्यान में रखते थे। अब हर गांव की सीमा है, मान लो ये गांव हो गया और ये गांव हो गया, ये दो गांव हो गए, गांव ए और गांव बी, तो इसकी सीमा ये हो गई, इसकी सीमा ये वाला गांव जो है, मान लीजिए कि ये जो बी गांव है ये ए गांव में जाकर कोई सामान नहीं ले सकता, लेने के पहले उसे बात करनी पड़ेगी। ऐसा ही ए वाला कहीं कोई सी गांव में जाकर कोई सामान नहीं ले सकता, मतलब किसी दूसरे की सीमा में बिना बताए आप घुस नहीं सकते, मतलब चोरी नहीं कर सकते किसी दूसरे गांव की सीमा से। ये यहां पर व्यवस्था बनी हुई थी, ये लोग जानते ही थे। तो अब क्या करें भैया, कभी कभी जरूरत पड़ जाती है, कोई सामान दूसरे गांव में ही मिलता है, कोई पेड़ दूसरे गांव में ही है, तो क्या करें, तो फिर क्या करें, एक व्यवस्था चलती है जिसको कहते हैं देवसारी दांड या मान कहलाता है। ये व्यवस्था चलती है। कैसी होती है व्यवस्था, यदि एक गांव के लोग दूसरे गांव के जंगल से थोड़ी लकड़ी लेना चाहते हैं तो इसके बदले में उन्हें एक छोटा सा शुल्क, मतलब कुछ पैसा या किसी मात्रा में कुछ अदा करना होता है, जिसे क्या कहते हैं, देवसारी दंड या मान कहलाता है। मान मतलब सम्मान, दंड मतलब दंड, और देवसारी इनकी भाषा में, तो ये आपको अदा करना पड़ेगा। ये क्या हो गया, एक प्रकार का ये शुल्क हो जाता है। और ये क्यों अदा किया जाएगा, जब आप किसी दूसरे गांव से कोई चीजें लेते हैं, लकड़ी या कोई वस्तु आप लेते हैं, तो लेने के बदले में आपको कुछ चुकाना पड़ेगा शुल्क के रूप में, जिसको आप देवसारी दांड या मान कहेंगे। चौकीदार, चौकीदार क्या होता है, जंगलों की हिफाजत के लिए हर गांव में एक चौकीदार होता है जो जंगलों की हिफाजत करता है। तो वो सारे काम छोड़कर चौकीदारी क्यों करेगा, क्योंकि उसको वेतन मिलता है। हर गांव का व्यक्ति, हर घर से थोड़ा थोड़ा अनाज दिया जाता है ताकि चौकीदारी करने वाले व्यक्ति का पालन पोषण होता रहे, वो अच्छे से चौकीदारी करता रहे। अगर उसको कुछ मिलेगा नहीं तो उसका मन लगेगा नहीं, लगेगा नहीं तो चौकीदारी होगी नहीं, और चौकीदारी नहीं होगी तो जंगल क्या होंगे, जंगलों पर लोग अतिक्रमण करना या जंगल बर्बाद होना स्टार्ट होंगे। तो ये क्या होता है, चौकीदार जंगलों की देखरेख करेगा और इसको वेतन मिलेगा जो हर घर से थोड़े थोड़े अनाज के रूप में आएगा। आदिवासियों की एक और बहुत अच्छी व्यवस्था थी कि हर वर्ष एक बड़ी सभा का आयोजन करेंगे, मतलब एक सभा बुलाई जाएगी, हर साल लगाई जाएगी। ये सभा क्या होगी कि एक परगने, मतलब परगना कहलाता है गांवों का समूह, कई सारे गांव हैं एक परगने के अंतर्गत आ जाते हैं। जैसे आप जिला कह सकते हैं, है तो वैसा ही परगना होता है कि एक बड़ा इलाका हो गया कोई और उसके अंदर जो गांव आते हैं वो परगना है ना, कोई एरिया हो गया वो, तो उस एरिया के जो जितने भी गांव हैं उन गांव के मुखिया, मतलब गांव का जो प्रमुख होता है वो सभी मुखिया वहां पर जुटेंगे और ये क्या करेंगे कि ये अब कुछ अहम मुद्दों पर बात करेंगे जो बहुत महत्वपूर्ण होने वाले। कैसे अहम मुद्दे कि जंगल की रक्षा कैसे की जाए, जंगल को सुरक्षित कैसे किया जाए, जंगल के बारे में बात करेंगे। इसके अलावा दूसरे और अहम मुद्दे, इन सब पर ये अपना विचार विमर्श करते हैं, चर्चा करते हैं और आगे भविष्य की नीतियां तय करते हैं कि हम कैसे चलाएंगे यहां पर। तो ये बस्तर के लोग हुआ करते थे जिनको हमने जाना। बस्तर एक जंगली इलाका था, छत्तीसगढ़ के अंतर्गत आता है आजकल, हमने मैप के अंदर देखा था, और महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा से इसकी सीमा लग रही थी। अब आंध्र प्रदेश अलग से तेलंगाना बन गया है, तो इसकी सीमा किससे लगने लगी है? तेलंगाना के साथ भी इसकी सीमा लगने लगी है। यहां पर अलग अलग जनजाति के लोग देखे, मारिया, मुरिया, गौंड, धुरवा, है ना, धुरवा, भतरा और हलवा। ये लोग आपस में भाषा अलग अलग बोलते हैं लेकिन रीति रिवाज में जुड़े हुए हैं। धरती मां, जमीन जो है वो धरती मां का उपहार मानते हैं, इसलिए उसको चढ़ावा चढ़ाते हैं और प्रकृति पूजा करते हैं। देवसारी दान और मान, अगर आप किसी गांव से लकड़ी लेते हैं तो बदले में आपको शुल्क देना होगा, वो देवसारी दान या मान कहलाएगा। चौकीदार जंगलों की रक्षा करने के लिए होता है और हर साल एक मीटिंग की जाएगी, एक सभा बुलाई जाएगी ताकि क्या हो, हम जंगलों की सुरक्षा के बारे में और दूसरे अहम मुद्दों पर चर्चा करें और भविष्य की अपनी रणनीति यहां पर बना सकें। तो ये बात क्लियर आपको बस्तर के लोगों के बारे में बात क्लियर है कि कैसे लोग हैं, कैसे जनजाति के लोग रहते हैं और कैसे वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, कैसे भविष्य के मुद्दों को लेकर वो बीच बीच में अपनी बैठक करते रहते हैं साल दर साल। मैग्नेट ब्रेन्स ने आपकी सुविधा के लिए अपनी एक वेबसाइट बनाई है ताकि आप बहुत अच्छे से पढ़ सकें और आगे बढ़ सकें। वेबसाइट का उपयोग करने के लिए आप सर्च बार में टाइप करेंगे magnet brains डॉट कॉम। जैसे ही ये लिखते हैं आप हमारी वेबसाइट में प्रवेश कर जाएंगे। वेबसाइट में प्रवेश करते ही आपको कोर्सेज का ऑप्शन आएगा, यहां से आप कोई भी एक कोर्स ले सकते हैं या आप चुन सकते हैं जो भी आपको देखना है। ये यहां पर सब कुछ आपको निःशुल्क मिलता है, आपको यहां पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना होता है। मान लीजिए कि आपने hindi medium सेलेक्ट किया, फिर इसके बाद आपको क्लास सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा तो आपको क्लास सेलेक्ट करनी है। आप कक्षा नौवीं के विद्यार्थी हैं, मैंने ऐसा माना, तो आपने class 9 सेलेक्ट की। आप 10वीं, 11वीं, 12वीं के हैं तो उनमें से भी कोई आप एक सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपने 9th select की, 9th select करके आपको सारे टीचर सामने आ गए। आपको जो भी सब्जेक्ट देखना है उस पर आप क्लिक करेंगे। मान लीजिए कि आप सामाजिक विज्ञान देखना चाहते हैं तो आपने क्या किया, यहां पर नीचे वॉच now का बटन होगा, उस पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। क्लिक करते क्या होगा, उस सब्जेक्ट की पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी। आपको जो टॉपिक देखना है टॉपिक पर क्लिक करें, आप टॉपिक पर क्लिक करें, क्लिक करते क्या होगा, सारे सब टॉपिक ओपन हो जाएंगे। जो भी सब टॉपिक आपको देखना है ऐसे एक बटन लिखा होगा या उसके सामने लिखा होगा वॉच now, उस पर क्लिक करेंगे, क्या होगा, ये वीडियो तुरंत चल जाएगा। इस तरीके से पूरा वीडियो देखने के बाद आपको अगले वीडियो पर जाना है तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट वीडियो के बटन का उपयोग करेंगे और कहां चले जाएंगे, अगले वीडियो पर चले जाएंगे, तो आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होगी और आपका समय भी बिल्कुल बर्बाद नहीं होगा और आप अच्छे से पढ़ाई कर पाएंगे। क्लियर ये बात?
Magnet Brains Hindi hindi माध्यम के विद्यार्थियों के लिए कक्षा छह से लेकर कक्षा बारहवीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। Magnet Brains के ये वीडियो प्राप्त करने के लिए आपको करना क्या है, आप Magnet Brains Hindi को सब्सक्राइब करेंगे और जो भी वीडियोस इस चैनल पर आते हैं उनको लाइक करेंगे और अपने दोस्तों में जरूर से शेयर करेंगे, कमेंट भी करेंगे, कमेंट कर कर हमें भी बताएंगे कि आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं। धन्यवाद।